Hello friends, welcome back to Renu recipe and lifestyle. आज हम बनाएंगे holispecial sabudana के frames. बहुत ही आसान होता है इनको बनाने और होली से रिलेटेड ऐसे ही chips papad की रेसिपी आपको इस चैनल पे और भी मिल जाएगी। सबसे पहले हमें sabudana को दो पानी से धो के ओवरनाइट के लिए भिगो के रख लेना है। फ्रेंड्स, आप सुबह जब देखेंगे तो ये अच्छे से फूल के रेडी हो जाता है। आप इसे नॉर्मल टेम्परेचर वाले वाटर से भी भिगो के रख सकते हैं या गर्म से भी भिगो के रख सकते हैं। मैंने नॉर्मल टेम्परेचर वाले से भिगो के रखा है। तो फ्रेंड्स, सुबह आप जब देखेंगे तो इस तरह से फूल जाएगा ये। अब हम दिखाएंगे आपको कि एक एक दाना इसका कैसे फूल गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बिल्कुल हाथ में लेते ही इसका आटा बन जाना चाहिए। इस तरह से ये फूलना चाहिए। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें थोड़ा-थोड़ा करके इसको पीस लेंगे। एक साथ में बिल्कुल भी नहीं पीसना है, थोड़ा-थोड़ा करके पीसना है और इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, हम इसे पहले बिना पानी के पीसेंगे। अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो एक से दो चम्मच हम पानी इस्तेमाल करेंगे। तो sabudana को मैंने पीस लिया है, आप देख सकते हैं, और ये थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा है। इस तरह से रहेगा तो ये जो मिक्सर जार है उससे निकलेगा ही नहीं। तो हम इसमें दो चम्मच के बराबर पानी डाल के फिर से पीस लेंगे और एक छन्नी की हेल्प से इसे छान लेंगे। छानने से फ्रेंड्स आपके जो frames बनेंगे बहुत ही अच्छे बनेंगे, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो इस तरह से हम इसको पहले छान लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस तरह से छानने के बाद इसको हम दो भागों में डिवाइड कर देंगे। अगर आपको एक ही कलर में बनाने हैं तो आप एक ही कलर में रखेंगे और अगर आपको दो तीन कलर में बनाने हैं तो आप उतने भागों में से डिवाइड कर लेंगे। तो मैंने एक में फूड कलर डाल दिया है, जो कि ऑरेंज फूड कलर लड्डुओं में यूज़ किया जाता है, और एक को मैंने वाइट ही रखा है। अब मैंने इनमें दोनों में थोड़ा-थोड़ा काली मिर्ची का पाउडर डाल दिया है और थोड़ा-थोड़ा टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि sabudana में थोड़ा सा नमक भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे किसी भी जलेबी वाले मोल्ड जो होते हैं उनसे बना सकते हैं, और सबसे इजी तरीका है पॉलीथीन से। तो ये मैंने दो पॉलीथीन ले रखी है और दोनों में मैं कोन बना के रख दूंगी। तो फ्रेंड्स, बहुत इजीली कोन बन जाती है। इस तरह से हमें बैटर इसमें फिल करना है और आप चाहे तो ऊपर इसका रबर बैंड लगा दीजिए या तो आप इसको ऐसे ही फोल्ड कर लीजिए और हाथ में सिक्योर कर लीजिए अपने, ताकि आप इजीली इसके frames बना पाएँ।
तो ये देखिए, मेरी पॉलीथीन थोड़ी सी बड़ी थी तो मैंने ऊपर से इसको ट्विस्ट करके इसी की गांठ मार ली थी। इसी तरह से हम दूसरी भी बना लेंगे। और अब हम थोड़ी थोड़ी इनकी नोक काट लेंगे आगे से। एक पॉलीथीन लेंगे और उसमें जो सा भी डिज़ाइन आपको पसंद हो आप वो बना देंगे। तो ये देखिए, आप किसी भी शेप में इनको बना सकते हैं। सूखने के बाद ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, बहुत अच्छे बनेंगे और सूखने के बाद ये थोड़े से पतले होते हैं। तो इसको अगर आप मोटे भी रखोगे तो कोई दिक्कत। और फ्रेंड्स, इनको जब भी बनाएं आप पॉलीथीन में ही डायरेक्ट बनाएं। तो मैं ये आपको दिखाने के लिए यहाँ पे बना रही हूँ, बाकी मैं बाहर जाके ही बनाऊँगी डायरेक्ट धूप में। तो ये देखिए, शेप आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी बना सकते हैं, ट्रायंगल, स्क्वायर, फ्लावर शेप, जो भी आपको पसंद है। तो मैं ना इनमें टाइम बहुत लग रहा था और धूप बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने थोड़े से आपको बताए हैं। और ये देखिए, मैं इस तरह से रिंग शेप में बनाऊंगी क्योंकि यही मेरे बेटे को पसंद है। तो मैंने ढेर सारे बना लिए हैं, हर तरीके से, फ्लावर में भी, रिंग में भी, जैसे पसंद है। और ये बनाने में ना मेरे बेटा भी मेरी हेल्प करता है, तो कुछ मेरे बेटे ने भी बना रखे हैं। और सूखने के बाद देखिए कैसे होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाते हैं, बिल्कुल पतले हो जाते हैं। और एक दिन के ही धूप में ये सूख के रेडी हो गए थे क्योंकि मैंने बहुत पतले बना रखे थे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप मार्केट से होली में बहुत सारे chips papad खरीदते हैं, तो आप इस तरह से अपने ही घर में बनाइए, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। और हमारे घर में तो घर की बनाई हुई चीज़ ही सबको बहुत पसंद आती है। और ये देखिए कितने अच्छे सूख के रेडी हो गए। तो मैंने एक तरफ ऑयल गरम करने रख दिया था और ये देखिए मैं फ्राई करके बता रही हूँ आपको। देखिए कितने बड़े हो जा रहे हैं ये फ्राई करने के बाद, अपने शेप से डबल शेप में आ जा रहे हैं। इसी तरह से मैं रिंग वाले भी फ्राई कर लूँगी। कैसे लगी आपको आज की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस होली में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, जय।